Hello viewers, welcome to my channel ANGEL GABRIEL TAROTS. This video I made for Gemini. मिथुन राशि के लिए आप लोग के लिए मैसेज है। December के लास्ट month है इस साल का, तो एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि इस month में थोड़ा पेशेंस रखिएगा तो बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको मिलेंगी भी और होंगी आपके साथ। बहुत जल्दबाजी में काम मत करिएगा, कोई जल्दी से कोई फैसला मत ले लीजिएगा, देखिएगा, परखिएगा, सोचिए समझिए कैसा वो इंसान है या कैसी वो सिचुएशन है, क्या मुझे करना है क्या नहीं करना है, सब सोच समझ के। जल्दबाजी में इस वक्त कोई काम मत करिएगा, धैर्य बना के रखिए और थोड़ा इंतज़ार करिए किसी के उत्तर का, किसी का जैसे मान लीजिए किसी ने रिप्लाई नहीं किया तो उसको थोड़ा समय दीजिए। relationship में भी अगर आप अपने career में भी, professional life में भी थोड़ा अगर धैर्य रख के चलेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। पेशेंस रखिए किसी भी सिचुएशन में जहां आपको लगता हो कि मुझे धैर्य रखना चाहिए, थोड़ा इंतज़ार मैं कर सकता है, कर सकती हूँ, तो करिएगा। आपका इस वक्त पृथ्वी तत्व, अर्थ तत्व जो है, जो आपका अर्थ एलिमेंट है बॉडी में, वो बहुत ही अच्छा है। स्टेबिलिटी रहेगी आपके life में, स्थिरता रहेगी, चाहे आपके पैसे से लेकर के हो, चाहे आपके love अफेयर्स relationship में हो। अपने पृथ्वी तत्व को अच्छा करने के लिए आप मिट्टी के बर्तन में खाना खा सकते हैं या मिट्टी के किसी ग्लास में पानी पीजिए। ये अर्थ एलिमेंट को अच्छा करता है। इससे क्या होता है कि देखिए स्टेबिलिटी रहती है ना life में, तो इंसान चिंता मुक्त रहता है। वरना क्या होता है ना कि आज हमने ये नौकरी पकड़ी, आम फिर मन किया कि चलो मन हटने लगा, दूसरी नौकरी पकड़ेंगे या कुछ और करने लगेंगे। आज किसी को दोस्त बनाया, फिर छोड़ दिया, फिर कोई और दोस्त बन गया। तो ये चीज़ अनस्टेबिलिटी जो होती है वो हमारे पृथ्वी तत्व की कमी होने की वजह से होती है। तो धीमे धीमे इसको इम्प्रूव करेंगे। वो ऐसे करेंगे कि हम जब मेडिटेशन करते हैं तो जो हमारा रूट चक्रा है, तो रूट चक्रा का जो नीचे का जो होता है वो अर्थ एलिमेंट का एक चक्र होता है। आपने सुना होगा कि सेवन चक्रास तो हमारे बॉडी में होते हैं, लेकिन दो चक्रा ऐसे होते हैं जो हमारे ऊपर और नीचे होते हैं, छः फिट ऊपर छः फिट नीचे होते हैं। तो जो सबसे ऊपर वाला तो सोल वो होता है, सोल चक्रा इसको कहते हैं, वो हमारे Devine energy को कनेक्ट करने के लिए मदद करता है। और जो अर्थ पृथ्वी तत्व है वो हमारे जो चक्र होता है वो हमारे रूट होती है। जो आपने अगर ट्री, अगर आपने देखा होगा ट्री ऑफ ग्रोथ, तो उसमें क्या देखा होगा आपने, वो भी healing में काम आता है। वो एक सिंबल है, आप उसको लगा भी सकते हैं, उस तरह का लॉकेट पहन सकते हैं ट्री ऑफ ग्रोथ का। वो बहुत अच्छा होता है, सिंबल दिखाता है कि आपका ग्रोथ होगी अब life में। तो वो एक सिंबल, वो आपकी ग्रीन कलर healing में भी काम आता है। आपको पता ही होगा healing कलर जो है वो ग्रीन कलर या फॉरेस्ट ग्रीन कलर या लाइट ग्रीन कलर जो ग्रास का कलर होता है वो healing में काम आता है।
तो अपने अर्थ एलिमेंट पे थोड़ा सा वर्क करिए, वैसे उसमें ठीक दिख रहा है और स्टेबिलिटी रहेगी life में। अगर ये कहीं पे आपको अनस्टेबल लगता है कि life में चीज़ें अनस्टेबल हैं तो आप उसको इम्प्रूव करिए। और एक अच्छी एक energy दिख रही है आपके हार्ट चक्रा से, जो है मैसेज आ रहा है कि कुछ भी करने की शक्ति है आपके अंदर। जैसे होता है ना कि कुछ भी पाने की एक शक्ति शक्ति, इच्छा इच्छा तो है, लेकिन शक्ति भी है, उसको आप पहचानिए, उसमें थोड़ा सा वर्कआउट करिए। अपने चक्र पे जब आप वर्क करते हैं तो आप चीज़ों को life में अट्रैक्ट करते हैं। उतना ज़्यादा आप अट्रैक्शन जितना आप कर सकते हैं मेडिटेशन के थ्रू। और बाकी खाने पीने की वस्तुओं से भी तामसिक चीज़ें छोड़ दीजिए। जैसे जैसे तामसिक चीज़ें हम सब जानते ही हैं, तामसिक क्रियाएँ, तामसिक जो खाने हो, होते हैं, उनको थोड़ा सा आप अपने life से अगर कम कर देंगे धीमे धीमे तो और मेडिटेशन करेंगे, आप देखिएगा life में बहुत सारी चीज़ें आप अट्रैक्ट करेंगे। और ये क्षमता आप रखते हैं, एंजल्स यही मैसेज कर रहे हैं। नेक्स्ट इससे मैसेज है, सूर्यदेव को अगर जल डाल सकते हैं, ये रेमेडी एक आई हुई है आप लोग के लिए। सूर्यदेव को सवेरे उठ करके तांबे के लोटे में सिंपल, मतलब उसमें रोली टीका डालने की ज़रूरत नहीं है, आप बस सिंपल तांबे का लोटा ले लीजिए और उसमें आप आ, जब जल अर्पित करेंगे सूर्यदेव को तो उसमें जल की धारा टूटनी नहीं चाहिए और वो नाली में नहीं जाना चाहिए पानी। आप ये करके देखिएगा और हेल्थ इससे अच्छी होती है, इससे कॉन्फिडेंस life में बढ़ता है। अगर आपकी सरकारी नौकरी नहीं लग रही तो गवर्नमेंट job लगती है या सेमी गवर्नमेंट job भी लग सकती है, या किसी का कहीं एडमिशन नहीं हो रहा है, पढ़ाई में दिक्कत आ रही है, सूर्यदेव को जल डालिए। हड्डियों की प्रॉब्लम है, बीपी हाई लो की प्रॉब्लम है, सूर्यदेव को जल डालिए। खून की कमी हो गई है, हेल्थ के ऑर्गन्स जो हैं वो आपको प्रॉब्लम हो रही है, तो ये छोटी मोटी जो चीज़ें होती हैं ये सूर्यदेव के उससे जल डालने से, अर्पित करने से ठीक होती चली जाती हैं। लगातार करना पड़ेगा, लेकिन हाँ मेंस्ट्रुएशन टाइम पे नहीं करना है लेडीज़ को। और यहाँ पे आपका यहाँ पे सूर्य की स्थिति अच्छी दिख रही है, नई मतलब नई चीज़ें उत्पन्न होंगी, न्यू बिगनिंग का यहाँ पे मैसेज आया हुआ है। नए लोग, नई सिचुएशन, नई नौकरी, नए आ, कुछ नए आइडियाज़, कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ आपके माइंड में आएंगे। या बिजनेस में क्या डीलिंग चल रही है तो वहाँ कुछ नया क्रिएटिव हो सकता है आपको डिसीजन ले लें। कुछ नई चीज़ें आपके life में आएंगी, इंक्लूड होंगी। कुछ नए दोस्त हो सकते हैं, उनको मौका दीजिए, यस कि हाँ हम दोस्ती करेंगे, तो हो सकता है वो काम आए आगे आपके। इस वक्त आपको अपने Devine एनर्जीज जो आपके एंसेस्टर्स हैं, स्पिरिट गाइड्स हैं, उनसे आपको कांटेक्ट में आना चाहिए। और मेडिटेशन के दौरान ये बहुत आसान होता है। अगर आप कोई फेदर देखते हैं रोड पे, मतलब कहीं पे भी अपने घर पे, डोर पे या बालकनी में, समझ जाएगा कि या बर्ड देखते हैं या बटरफ्लाई देखते हैं बालकनी में या गार्डन्स में, तो वो आप सिंबल और साइन समझिए कि कोई एंजल आपको देख रही है, वो मैसेज करना चाह रही है। उसी के बाद ही कोई ना कोई अच्छी सिचुएशन या उस एट दैट मोमेंट हो सकती है। तो इस चीज़ को मैसेज को छोटे छोटे से चीज़ें होती हैं कभी कभी लेकिन हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। औरों के लिए तो वो नहीं समझ में आएँगी, लेकिन आपके लिए तो वो बहुत बड़ी चीज़ है। तो ये चीज़ें आपके life में आ, होगी December month में तो या फेदर अगर आपको मिल जाए वही मैं कह रही थी कि पंख मिल जाए तो रख लीजिएगा अपने पास। और आपको जैसे मैंने बताया उनके मैसेजेस को देखने की कोशिश करेगा यूनिवर्स आपको क्या मैसेज करना चाह रही है। देखिए ये सब सिचुएशन तब होती है जब आप शांत स्वभाव के होते हैं और लोगों से कम मिलते जुलते हैं और अपनी energy को जितना रिटेन करेंगे अकेले बैठ के मेडिटेशन के थ्रू उतना अच्छा है। लोगों से बातचीत करते रहना, हर समय पंचायत करते रहना you are losing your energy actually है ना? तो क्योंकि देखिए देखिए, हर कोई कोई ना कोई तो जेलस होता ही होता है। तो इसीलिए एंजल्स मैसेज कर रहे हैं मेडिटेशन के थ्रू अपनी energy को रिटेन करिए दोबारा से और मैं कनेक्ट करने की कोशिश करिए स्पिरिट गाइड से एंजल से Devine energy से। कुछ नई शुरुआत होगी, जैसे कि मैंने बताया। इमोशनल बहुत फील करेंगे और इसमें मैसेज है। अगेन एनर्जीज के बहुत आपके यहाँ पे मैसेज आए हुए हैं। आपकी energy लेवल काफ़ी अच्छा रहेगा। आपके व्यक्तित्व में एक नया निखार आएगा। अपनी energy को बस रिटेन कर लीजिए। देखिए, जब तक आप वो चीज़ करेंगे नहीं, वो पॉसिबल कैसे होगी? यहाँ पे जो मैसेजेस आ रहे हैं, जब आप वो करेंगे तब तो मिलेगी ना। वो जब आप करेंगे ही नहीं और सोचेंगे energy रिटेन होगा करके हम एकदम चमक उठेंगे लोगों के बीच में, ऐसा नहीं है। आपको अपनी energy रिटेन करनी होगी। रिटेन मतलब दोबारा से उसको गेन करना है positive energy को अपने ऑरा में, अपने सातों चक्रों को हील करने की कोशिश करिए। यहाँ पे healing का आपका बहुत अच्छा मैसेज है। अगर किसी हीलर के थ्रू आप healing करवा सकते हैं तो करवाइए, या खुद से भी मेडिटेशन के थ्रू आप आसन आपका मतलब आ, क्योंकि आपका अर्थ एलिमेंट का आया है यहाँ पे तो आसन आपका ब्लू नेवी ब्लू या वॉलेट इंडिगो कलर हो सकता है। और healing energy के लिए आप green colour forest green colour जैसे कि मैंने बताया ना कि एक ग्रोथ ऑफ़ जो ट्री होता है वो आप फ़ोटो सामने रख सकते हैं। या ग्रीन कलर का कुछ भी अपने सामने कोई क्लॉथ या पर्दा या कुछ कुछ भी ऑब्जेक्ट रख सकते हैं। उस पर कंसंट्रेट करने की कोशिश, या आप खुद भी पहन भी सकते हैं। ये कलर्स आप अपने लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने बताया येलो ऑरेंज और येलोइश ऑरेंज कलर, यानी कि आपके जो नीचे के जो चक्रा हैं, सोलर प्लेक्सस और ये स्वाधिष्ठान चक्र जो आपका होता है, सोलर प्लेक्सस, सैक्रल और रूट चक्रा, ये तीन आपके अगर इम्प्रूव हो गए तो आपकी life में बहुत अच्छे चेंजेस आएँगे।
और एंजल्स यहाँ मैसेज कर रहे हैं कि आपका कॉन्शियस माइंड बहुत एक्टिव रहेगा। चीज़ों को देखने की, भापने की जो एक हैबिट होती है वो आपके अंदर दिख रही है। चीज़ों को भाप लेना कि क्या सही है क्या गलत, अगले जने के मन में क्या चल रहा है वो आप भाप लेंगे। बहुत सेंसिटिव होते हैं आप लोग, बहुत जल्दी जो है वो इमोशनल भी हो जाते, सेंसिटिव है तो इमोशनल भी होंगे, लेकिन ऐसे लोग चीज़ों को भाप लेते हैं कि ये चीज़ गलत होने वाली है, ये चीज़ गलत है, वहाँ ना जाओ, या ये चीज़ ठीक नहीं लग रही, आपको घबराहट या कुछ ऐसी नेगेटिव फील होने लगता है, या positive भी फील होता है कि हाँ ये चीज़ अच्छी होने वाली है यहाँ पे, ये चीज़ पे ऐसे करके यहाँ पे काम करो, या वहाँ पे जाके अप्लाई करो job के लिए, या कुछ ऐसा positive फील भी होता है ऐसे लोगों को। आपके एक मैजिकल चीज़ यहाँ पे होने की पॉसिबिलिटी दिख रही है। कुछ भी मतलब जैसे अचानक से कोई चीज़ हो सकती है आपके साथ, एक अच्छी चीज़ दिख रही है, कोई सीक्रेट कोई रिवील हो सकता है, कोई रहस्यमय चीज़ आपके सामने आ सकती है। जैसे मान लीजिए आप कहीं कुछ, कोई कोई किसी चीज़ का कोई खुलासा हो गया, कोई रियलिटी आपके सामने आई, तो ये चीज़ होगी December month में। और किसी चीज़ को लेके बार बार सोचिएगा नहीं। एंजल्स मैसेज कर रहे हो सकता है आप किसी सिचुएशन को लेके बहुत इमोशनल फील करें तो हो सकता है सोचते रहें सोचते रहें सोचते रहें, तो उस पर टाइम नहीं वेस्ट करिएगा। और अपने आपके यहाँ दिख रहा है कि रेड कलर को यूज़ करिए। देखिए रेड कलर हमारा डार्क रेड कलर रूट का चक्रा का कलर है, तो उसको आप उस तरह के क्लोथ्स पहन सकते हैं, या नेल पॉलिश यूज़ कर सकते हैं, या पर्स यूज़ कर सकते हैं, या कोई क्रिस्टल अगर आप रख सकते हैं तो रखिए, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। और आपका, आपकी December month में किस्मत बहुत अच्छी है, उसको सही जगह लगाइएगा। किस्मत कहीं ना कहीं आपकी जोर मार रही है, कॉन्फिडेंस बहुत हाई रहेगा आपका। मतलब समझ लीजिए कि कर ही डालेंगे बस कैसे भी करके, इसको मैं करके पाके ही रहूँगा या रहूँगी, इस तरह से फीलिंग आपकी रहेगी। कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, विश्वास रहेगा अपने पे। एंजल्स मैसेज कर रहे हैं कि आपको ये सब रेमेडीज को लर्न करना चाहिए कि healing कैसे करें अपनी, तो वो करिए। और आप ही लोग के लिए यह मैसेज है। तो आई थिंक इसमें आपको क्लियर हुआ होगा कि आपको ओवरऑल अगर मैं देखूं तो आपका ये December month बहुत अच्छा है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, बस थोड़ा सा इम्प्रूव कर लीजिए। और हाँ, एक और चीज़, एनिमीज से बच के रहिएगा। कोई एक जना है जो बहुत जलनखोर है, यहाँ पे ये भी आ रहा है, तो ये एक छोटी सी चीज़ है कि ज़्यादा तो वो कुछ नहीं कर पाएगा, लेकिन हाँ अगर आप उसके पास नहीं बैठेंगे या पास उसके जाएंगे नहीं या बातचीत नहीं करेंगे तो आप सेफ रहेंगे। क्योंकि क्या है ना कि नेगेटिव वाइब्स आप एब्जॉर्ब कर लेंगे तो चीज़ें डैमेज होती हैं, फिर नज़र लगती है इस तरह से, तो मत करिएगा। थोड़ा सा आ, अच्छे वाइब्स वाले लोगों के साथ ही रहिएगा, अच्छे माहौल में रहने की कोशिश करिएगा, तो अपने आप अपनी energy को बचा पाएंगे। तो आई थिंक इससे मैसेज आपको क्लियर होगा। December month आपका अच्छा है और छोटे छोटे प्रिकॉशंस लेने हैं और वर्कआउट करिए थोड़ा सा अपने ऊपर, तो आपकी चीज़ें इम्प्रूव होती जाएंगी। हफ्ते में दो तीन बार ही मेडिटेशन कर लीजिएगा। I think the message is very very clear from the divine energies and from my angels. Thank you so much. Thank you so much.